नमस्कार, मैं आर एस रोहिला आज आपको बताऊंगा कि ग्रीन हाउस में जो टर्फ में फसलें लगाते हैं सर्दियों में ज़्यादातर, उसमें सर्दियों की फसल ख़त्म होने के बाद जनरली लोग सर्दियों में tomato, cherry tomato, capsicum red, capsicum yellow, capsicum green और कुकुम्बर वगैरह ग्रीन हाउसेज के टर्फ में लगाते हैं। ये आपके सामने देखिए टर्फ दिखा रखी है और ये इन फसलों के बाद की फसल है क्योंकि पजल हो जाते हैं। ये देखिए ये कोकोपीट में लगा रखा है सारा सारा का सारा फसल सर्दियों वाला सब कोकोपीट में ही होता है और बहुत सारा खाद इसके अंदर रिस्टोर हो जाता है और उसी खाद से आप जब मई के फर्स्ट वीक में ये सर्दी वाली फसलें ख़त्म हो जाती हैं, जो गर्मी में होती हैं वो हम सर्दी में उगाना चाहते हैं, तो इसलिए हम ग्रीन हाउसेज में जाते हैं और उसमें टर्फ का काम लेते हैं और उसमें टर्फ में कोकोपीट डालकर हम वो सब फसलें लगाते हैं। लेकिन ये फसलें टेम्परेचर हाई होने की वजह से मई के फर्स्ट वीक में ख़त्म हो जाती हैं। तो उसके बाद इन टर्फों में क्या लगाया जाए ताकि इनकम का सोर्स बना रहे। तो ये आपके सामने देखिए बेबी पालक लगा रखी है। जनरली जो फाइव स्टार मार्केट्स हैं उनमें चलती है और ये आपकी बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन क्रॉप रहती है। अंदाज़ा करीब एक महीने से लेकर डेढ़ महीने के अंदर ये चालू हो जाती है और इसमें कोई भी स्टैक नहीं आते हैं जिनमें बीज जनरली बनता है क्योंकि टेम्परेचर अलग होता है। और इसमें पत्ते तोड़ तोड़ कर आप दो महीने तीन महीने तक जब आपकी नई फसल नहीं शुरू होती है तब तक आप ये दे सकते हैं। और इसके अलावा भी आप धनिया लगा सकते हैं, पॉकचॉय लगा सकते हैं, छोटी फसलें जिनकी हाइट छोटी रहती है उनको लगा सकते हैं, लेट्यूस की वैरायटीज़ लगा सकते हैं जिनका काफ़ी अच्छा रेट रहता है गर्मी के दिनों में मार्केट में, क्योंकि ये सब चीज़ें या तो पहाड़ों से आती हैं या फिर हवाई जहाज़ों से पूना या बेंगलोर या ऊटी से आती हैं, तो उनका किराया काफ़ी पड़ जाता है और वो एक दिन बासी भी हो जाती हैं तो देखने में बहुत अच्छी नहीं होती है। आप अपने यहाँ से उगा के चीज़ को मार्केट में देंगे उसका आपको रेट भी कंपैरेटिवली ज़्यादा मिल जाता है, आपकी इनकम भी बनी रहती है।
और चीज़ भी ताज़ा दिखाई देती है, इसलिए उसके बिकने में कोई प्रॉब्लम भी नहीं होती है। रोमेन लेटस भी बहुत अच्छा हो जाता है, रॉकेट अच्छा होता है, आरागुला है वो अच्छा होता है, बेसिल भी लगा सकते हैं, स्प्रिंग अनियन लगा सकते हैं, चाइव्स लगा सकते हैं। तो ये सब इतनी सारी फ़सलें हैं जो आप मई से लेकर जून, जुलाई, अगस्त तक लगा सकते हैं। सितंबर के महीने में फिर आपकी tomato, cherry tomato, capsicum red yellow, cucumber वगैरह की नई फ़सलें चालू हो जाती हैं, जो कि आप सर्दी में गर्मी की फ़सलों को लगाते हैं, जो कि आपकी मेन फ़सल रहती है। तो इन सब छोटी फ़सलों को लगाकर आप आराम से बीच में जितना पैसा आपको सर्दी में मिलता है, उसका कम से कम वन फोर्थ तो आप ज़रूर उठा सकते हैं, जिससे कि आपकी ग्रीन हाउसेज की मेंटेनेंस जो है वो बनी रहती है और आपकी इनकम भी चालू रहती है। तो इस तरीके से ये देखिए, ये पालक की फ़सल को दिखाया गया, कितनी अच्छी और स्वच्छ दिखाई दे रही है। तो।